हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत करता हूं आपको अपने चैनल Aryan Mini creative में। तो फ्रेंड मैं आज आपके लिए एक अच्छा सा extension board लेकर आया हूं। फ्रेंड इस board में बहुत सारे फीचर्स हैं। अगर अच्छी लगे वीडियो तो लाइक कर देना यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है ना। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड ये जो board है ये आपके 36 काम आराम से कर देगा, ये आप मेरे से गारंटी ले सकते हो। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक में नॉलेज रखते हो तो आपको ये board ज़रूर बनाना चाहिए, आपके बहुत ज़्यादा यूज़फुल होएगा। फ्रेंड इसमें एक Inverter भी है और एक एमरजेंसी आप चार्जर भी है, जिससे कि आप अपना फ़ोन भी चार्ज कर सकते हो और इसे रात में भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। ये बहुत यूज़फुल है, आप इसे घर पर बड़े आसानी से बना सकते हो। कुछ कंपोनेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो आइए सबसे पहले कंपोनेंट्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको एक सिंपल board ले लेना है, ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा, ठीक है ना। आप कोई सा भी board ले सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से आप ये वाला board लोगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर डालने वाला हूँ मैं। तो फ्रेंड पहला फीचर ये होगा कि आप इससे आराम से तीन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर इसे दो हम बिजली से चलाएंगे डायरेक्ट, और ये वाला हम इसमें Inverter का connection रखेंगे सीधा, सिर्फ सिंपल Inverter का connection रखें हैं, जिससे कि हमें Inverter से आउटपुट मिल सके, ठीक है ना। ये बिजली से कनेक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि फिर Inverter से रखेंगे तो ख़राब भी हो सकता है हमारा Inverter, ठीक है ना। और ये इंडिकेटर था फ्रेंड, मैंने इसके रेड लाइट निकाल कर ये तीन छेद कर दिए हैं। इसमें तीन यूएसबी पोर्ट लगाएंगे। इसमें मैंने सारा सामान रख रखा है, दिखा देता हूँ आपको। तो इसमें तीन पोर्ट लगाएंगे, ठीक है ना। आप इससे अपना मोबाइल चार्ज भी कर सकते हो, कोई पाँच वोल्ट की पावर Supply भी ले सकते हो। एक एम्पेयर का हम चार्जर मॉड्यूल इसमें लगा रहे हैं। आप कोई सा भी board ले सकते हो, पाँच वोल्ट, एक एम्पियर या दो एम्पियर, जितना चाहे उतना एम्पियर का लगा सकते हो, ठीक है ना, साइज़ के हिसाब से। और बीच वाले दो पर आप दो ही लगाना, क्योंकि तीन लगाओगे तो यार फ़ोन चार्ज नहीं होंगे, दो ही अच्छे से चार्ज हो पाएंगे, ठीक है ना, एक चार्जर board से। दूसरा तीसरा हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये Power bank का भी काम करेगा, इमरजेंसी में आप इसका यूज़ कर सकते हो। ये बीच में लगाएंगे जिससे कि Power bank का पता चल सके, ठीक है ना। अब फ्रेंड तीन बैंड स्विच ले लेना है आपको, ठीक है ना। ये बैंड स्विच आपको इजीली मार्केट में मिल जाएंगे। इसका यूज़फुल हम बताऊँ मैं बताऊँगा। ये एक Inverter के लिए होगा, ठीक है ना। ये Inverter के लिए, जैसे आपको Inverter ऑन करना है तो स्विच तो लगाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। एक Inverter का रखेंगे, एक रखेंगे हम अपने टेस्टर का, AC DC tester बनाएंगे तो ये उसमें काम आएगा। फ्रेंड AC DC tester में ये रहेगा कि हम उससे अपनी बिजली चेक कर सकते हो, ठीक है ना। आप बिजली चेक कर सकते हो किसी भी board में कि इसमें करंट आ रहा है कि नहीं। और DC का मतलब आप कोई भी बैटरी चेक कर सकते हो, पर उसमें स्विच का यूज़ होएगा, तो आपको एक स्विच ले लेना है, ठीक है ना। और एक स्विच रखेंगे हम अपनी पावर Supply का, जिससे कि हम कॉन्टिन्यू टेस्टर बना सकें, क्योंकि मैंने एक कॉन्टिन्यू टेस्टर पहले से बनाकर दिखाया है, आज का भी बनाकर दिखाऊंगा, ठीक है ना। आज भी बनाकर दिखाऊंगा एक और।
एक टेन के का पोटेंशियोमीटर ले लेना है, टेन के का पोटेंशियोमीटर ले लेना है, ठीक है ना। इससे हम अपने वोल्टेज कम या ज़्यादा करेंगे क्योंकि हम इसमें दो बैटरी लगाने वाले हैं सेवन पॉइंट फोर वोल्ट तक की, ठीक है ना, जिससे कि हम आउटपुट वोल्टेज भी ले सकें। इसके काफ़ी फ़ायदे हैं। इसको मैंने सीरीज़ में कन्वर्ट कर लिया, देखिए प्लस माइनस और ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव। आपको सिंपली प्लस माइनस एक वायर ले कनेक्ट कर लेना है, जिससे कि ये सेवन पॉइंट फोर वोल्ट बन जाएंगे, ठीक है। इससे एक अठहत्तर जीरो पाँच का रेगुलेटर ले लेना है, उस पर हीट सिंक लगा लेना है, जिससे कि फ्रेंड हम पाँच वोल्ट का आउटपुट ले सकें Power bank के लिए, ठीक है। और ये इससे हम वोल्टेज कम करेंगे सात से, तो हम जीरो से सेवन पॉइंट फोर वोल्ट तक के आसपास अपना ले सकते हैं, ठीक है ना। इसमें काम आएगा, ठीक है। इसमें एक एल एम तीन सौ सत्रह की आई सी भी लगेगी। ये दो क्लिप लेना है जिससे कि हम जैक का काम कर सकें। फ्रेंड ये आर सी सॉकेट है, आप देख सकते हो। ये आपको चार लाने हैं क्योंकि AC DC के लिए अलग और पावर कंटिन्यू टेस्टर के लिए ऐसा अलग। कुछ एलईडी ले लेनी है। ये देखिए मैंने तीन चार एलईडी ले रखी है, आपको भी तीन चार एलईडी ले लेनी है, ठीक है ना। आप कोई सी भी बड़ी ले सकते हो, रेड ब्लू में कोई सी भी ला सकते हो, ठीक है ना। और आपको सौ के के रेजिस्टेंस ले आना है और वन के के दो दो, ठीक है फ्रेंड। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो यार वीडियो बहुत लंबी होने वाली है, तो आप प्लीज़ आराम से देखें, ठीक है ना। आप स्किप यहाँ से कर सकते हो अगर आपको सामान देखने में कोई इंटरेस्ट नहीं हो तो, ठीक है ना।
तो फ्रेंड आइए सबसे पहले हमने यूएसबी पोर्ट लगा लेते हैं अपने। हमें तीन पोर्ट लगाने हैं ऐसे कर कर, ठीक है ना। आप इन्हें फेविक्विक से थोड़ा थोड़ा चिपकाना, पर अच्छे से ऐसे चिपकाना कि इसमें फेविक्विक ना जाए, ठीक है ना। मैं तीन पोर्ट ऐसे लगाऊंगा, बीच में जो जगह बनेगी गैप रह जाएगा जहाँ, वहाँ हम ग्लू गन भर देंगे जिससे कि और मजबूती से चिपक जाए, ठीक है ना। तो आपको ना ऐसे चिपका लेना है तीनों बराबर से। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको चिपका लिया बहुत अच्छे से और इसमें ग्लू गन भर ली है। तो अब आप चाहे तो बीच में छेद कर कर वाइट कलर की एलईडी या कोई सी भी एलईडी जो हो लगा सकते हो, जिससे कि रात में और भी ज़्यादा प्यारा लगे, ठीक है ना। मैं तो इसमें एलईडी ज़रूर लगाऊंगा, ठीक है ना। और अब इसे स्क्रू से आप टाइट कर लेना, पर आप पहले फेविक्विक से ज़रूर चिपकाना अच्छे से, फिर ग्लू गन भरना, ठीक है ना। बिल्कुल सीधा रखना। अब देखिए हमारे पोर्ट कितने अच्छे लग रहे हैं, ठीक है ना। हमारा extension board यार ये थोड़ा सा गंदा हो रहा है, इसलिए मैं इसको बाद में साफ कर लूँ अच्छे से। अब कनेक्शंस पर आते हैं, इसकी बात कर लें। तो फ्रेंड connection बहुत सिंपल है। आपको ये यहाँ पर Charging पर, यहाँ पर मैं AC करंट दूंगा और यहाँ पर प्लस माइनस दूंगा, ठीक है ना। तो ये प्लस माइनस हमें डायरेक्ट पोर्ट में लगा लेना है। मैं आपको कर कर दिखाऊंगा और समझाऊंगा अभी, ठीक है ना। अभी मैं अगला काम कर लेता हूँ। फिर थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की बैटरी को मैंने यहाँ चिपका लिया है, सॉरी सेवन पॉइंट फोर वोल्ट की बैटरी, क्योंकि हमने इसे सीरीज़ में कन्वर्ट कर लिया है। और हमारा जो Charging board होगा ऐसे होगा, यहाँ एक स्विच लगा रखा है, ठीक है ना, जिससे कि आप ऑन ऑफ कर सकते हो इसको, ठीक है ना, यहाँ से, ठीक है। यहाँ दो Charging जैक लगाएंगे जिससे कि हमारी अलग अलग बैटरी को चार्ज करेंगे, क्योंकि सीरीज़ में अगर हम चार्ज करेंगे तो नौ वोल्ट चाहिए, ठीक है ना। तो मैं इसको नौ वोल्ट नहीं दूंगा, ये मैं three point three point volt के चार्जर से ही चार्ज करूँगा दो बार, ठीक है ना। आप दो चार्जर एक साथ भी लगा सकते हो, ठीक है ना, कोई डर नहीं होगा। मैं बताऊंगा कैसे कैसे, सारा डायग्राम में मैंने समझा रखा है, आप अच्छे समझ लेना, और ऐसे चाहे ऐसे समझ लेना, ठीक है ना। अब यहाँ पर हम अपने वो लगा लेते हैं पोर्ट, ठीक है ना।
ये जैक लगा लेते हैं फटाफट से। देखिए मैंने पोर्ट लगा लिए हैं, एक येलो और एक वाइट, आप अलग अलग कलर के भी ला सकते हो, ठीक है ना। अब मैं इस यहाँ पर एक साइड पर मैंने छेद किया है, बैंड स्विच के लिए कराया है, तो ये हमारा बैंड स्विच है, इसको लगाएंगे ऐसे। इसका काम बताऊंगा कैसे करना है, ठीक है ना। फ्रेंड ये इसका circuit डायग्राम मैं आपको एक बार समझा देता हूँ, क्योंकि कुछ फ्रेंड्स को समझ में नहीं आएगा। ये एलईडी है, ठीक है ना, इसके प्लस माइनस को आपको दोनों एलईडी के आपस में बढ़ा लेना है। प्लस माइनस ये देखिए इन दोनों एलईडी के और इन दोनों एलईडी के, ठीक है। फिर एक सौ के का रेजिस्टेंस स्विच में लगा लेना है, ये बीच वाला स्विच में कॉमन होता है, बाकी आप दोनों का कौन सा ही कोई सा भी वायर लगा सकते हो। ये इसमें आपको Supply जरूर देनी पड़ती है, क्योंकि ये इधर की साइड करेंगे तो ये वाला स्विच ऑन हो जाएगा, और इधर लगाएंगे तार तो इधर से ऑन होएगा, ठीक है ना। ये इसमें कॉमन होता है बीच वाला, ठीक है। यहाँ मैं एक सौ के का रेजिस्टेंस ऐड कर रहा हूँ, ठीक है ना। और आप एक एलईडी में यहाँ वन के का रेजिस्टेंस ऐड कर लेना, ये, ये वन के का है, ठीक है, जिससे हमारी एलईडी ख़राब ना हो, ठीक है। यहाँ वन के का एलईडी शो कर देता हूँ, प्लस माइनस कर लेना, ठीक है ना। फिर जब हम 220 वोल्ट देखें, मतलब AC करंट चेक करेंगे आप, ये AC DC tester है ना, तो जब 220 वोल्ट लगाएंगे, क्योंकि इसमें प्लस माइनस होता नहीं, आप स्विच ऑन करोगे तो यहाँ पर सौ के का रेजिस्टेंस जब ऐड कर देंगे तो ये दोनों एलईडी ब्लिंक हो जाएगी। इससे हमें पता चल जाएगा कि 220 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है ना। अब हम जब स्विच ऑफ कर लेंगे तो यहाँ सौ के का रेजिस्टेंस का पावर नहीं पहुँचेगा, ठीक है ना। फिर हमें डायरेक्ट प्लस और माइनस को लगा लेना है, ठीक है ना। ये प्लस देंगे तो ये ब्लू कलर एलईडी में देख सकते हैं वन के का रेजिस्टेंस में ये प्लस में जा रही है और ये माइनस, जिससे कि हम अपना बैटरी का प्लस और माइनस समझ सकते हैं। ब्लू जलेगी तो सीधी, और हमने उल्टे भी लगा दिए तो तब भी एलईडी रेड जलेगी, इसका मतलब रॉन्ग होएगा, और ब्लू जलेगी तो राइट होएगा, ठीक है ना। आपको समझ में आया तो अच्छी बात है, वरना आप मुझे कमेंट।
देखिए फ्रेंड मैंने यहाँ पर AC और DC के टेस्टर की टेस्टिंग कर भी लिया है और कनेक्शंस कर लिया है, ठीक है ना। सिंपल से connection है। सबसे पहले आप दोनों एलईडी के प्लस माइनस को भिड़ा लेना, ठीक है ना, ऊपर भी और नीचे भी, ठीक है ना। और ये बैंड स्विच है, इसमें बीच वाला कॉमन रहता है, अगर स्लाइड करते हो तो इधर का हो जाता है, इधर करते हो तो इधर वाला होना जाता है, बीच में कॉमन रहता है, ठीक है ना। तो एक बार आपको डायरेक्ट यहाँ लगा देना है प्लस माइनस में, ऊपर वाला नेगेटिव ले लेना, ठीक है ना। कोई सा भी ले सकते हो आप, नेगेटिव पॉजिटिव इसमें AC DC tester में बाद में बताऊँगा मैं, ठीक है ना। अब ये बीच वाला सॉकेट इसमें लगा लेना है। जब अब ये इधर की साइड जब हम स्विच करेंगे, यहाँ वन के का रेजिस्टेंस ऐड किया है और यहाँ सौ के का, ठीक है ना। तो इधर करेंगे तो ये AC बन जाएगा और इधर करेंगे तो ये DC बन जाएगा, ठीक है ना। ब्लू एलईडी ऑन होएगी तो हमारे प्लस माइनस सही होंगे और उल्टे लगा देंगे तो रेड एलईडी ऑन हो जाएगी, ठीक है ना। तो सिंपल से connection आप कर सकते हो। अब हम यहाँ पर आ जाते हैं, ये हमने बनाया है एक वोल्टेज एडजस्टेबल, ठीक है ना। ये भी मैं बताऊँगा कैसे बनाया है। तो सबसे पहले टेन के का पोर्ट लेकर उसको दो वायर सोल्ड कर लेने हैं, बी फर्स्ट वाला और बीच वाला। बीच वाला वायर आपको डायरेक्ट नेगेटिव ये एल एम तीन सौ सत्रह की आई सी में फर्स्ट पिन पर लगा लेनी है, ये बीच वाला, ठीक है ना। ये जा रहा है येलो कलर का, आप देख सकते हो। और दो दूसरी और पहली लेग में वन के का रेजिस्टेंस ऐड कर लेना है। आपको मैंने इसका डायग्राम बनाकर दिखाऊंगा। और ये बीच वाली पिन आउटपुट के लिए होती है, आउटपुट, ठीक है ना। ये आउटपुट के लिए निकाल रखी है और ये थर्ड वाली होती है इनपुट को। तो ये मैंने यहाँ पर डायरेक्ट इनपुट दिया है स्विच में नीचे वाले, और ये रेड वाला डायरेक्ट पॉजिटिव में लगा दिया है बैटरी के, ठीक है ना। अब हम यहाँ से इससे वोल्टेज एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। इतना समझ में आया आपको?
अब मैं इसका डायग्राम भी बताऊँगा, ठीक है ना। अब हम इससे यहाँ से ये एनर्जी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन पहले स्विच ऑन करना पड़ेगा, है ना। हमारी बैटरी डाउन हो जाती है या आईसी ख़राब हो सकती है, ठीक है ना। अब एक एलईडी ले लेनी है आपको। तो ये जो ब्लू वाला था ना, ये आउटपुट के लिए और ग्रीन वाला इनपुट के लिए। तो मैंने इनपुट का connection नीचे, सॉरी येलो वाला इनपुट के लिए, ये ग्रीन वाला नेगेटिव है, ये आउटपुट का है। ये दोनों आउटपुट के वायर है, ग्रीन और वो। और ये इनपुट का यहाँ पर नेगेटिव लगा लेना है आपको पिन नंबर वन में। और ये नेगेटिव तो मैंने यहाँ स्विच पे लगा ही दिया था। अब एलईडी की बात कर लेते हैं। मैंने बताया था एलईडी में एक दस ओम का रेजिस्टेंस लगा लेना है, जिससे कि ये कॉन्टिन्यू टेस्टर की तरह काम करेगा, ठीक है ना। इसमें फ्रेंड दो क्लिप होती है, एक यहाँ होती है, दो तार लगा सकते हो आप इसमें, क्योंकि ये प्लस माइनस होता है ना, यहाँ ये प्लस मान लीजिए इसका, ये माइनस। तो एक जो आउटपुट का येलो तार है, ये ब्लू तार जा रहा है ना, आपको ये पॉजिटिव वाला एलईडी में लगा लेनी है, ठीक है ना। और ये नेगेटिव वाला ये मैंने यहाँ लगाया है, ठीक है ना, प्लस माइनस में, ठीक है। और ये डायरेक्ट एक यहाँ लगा लेना है, जिससे कि हम डायरेक्ट आउटपुट भी ले सकें और इसमें से हम कंटिन्यू बीच वाली पिन में कंटिन्यू टेस्टर यूज़ कर सकें, ठीक है ना। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो मैं डायग्राम दिखा देता हूँ। तो देखिए ये इसका डायग्राम है, मैंने यहाँ सब कुछ शो कर रखा है। ये इनपुट में प्लस बैटरी में आप यहाँ लगा लेना, क्योंकि यार थोड़ी जगह कम पड़ रही थी और डायरेक्ट बैटरी का नेगेटिव, ठीक है। सीरीज़ में कर लेना है प्लस माइनस, यहाँ एक वायर जोड़ लेना आप यहाँ पर, ठीक है ना। और ये अब यहाँ पर आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, तो फ्रेंड सबसे पहले आप इसका connection कर लेना है यहाँ से, क्योंकि ये मैंने पहले इसकी वीडियो बना रखी है, आप वहाँ भी जाकर देख सकते हो, ठीक है ना। अगर यहाँ समझ में नहीं आता, मैं लिंक डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियोज़ के, ये मैंने सब बना कर दिखा रखी है, ठीक है ना। तो ये जो सॉकेट होता है ना यहाँ, ये अब आउटपुट की बात कर लेते हैं, तो डायरेक्ट प्लस वाला ना हमें एलईडी के प्लस में लगा देना है आउटपुट वाला, ठीक है। और यहाँ पर नेगेटिव में जो एलईडी के दस ओम का रेजिस्टेंस इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि यार जब हम कंटिन्यू टेस्टर से कोई बड़ी बैटरी चेक करेंगे तो उससे ख़राब हो सकता है, एलईडी हमारी फ्यूज़ हो सकती है, इसलिए दस ओम का रेजिस्टेंस ज़रूर लगाए अगर आपको बैटरी चेक करनी है, वरना कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये दो सॉकेट में दो पिन बताई थी मैंने, एक बीच वाली और एक जो साइड में निकल रही होती है, अभी दिखा दूँगा आपको। तो ये दस ओम का रेजिस्टेंस बीच वाले में लगा देना और एक ऊपर ऐसे ही रहने देना, ठीक है ना। क्योंकि जब हम यहाँ पर भी एक सॉकेट लगाएंगे, इस वाले का तार जब इसमें भिड़ाएंगे तो ये एलईडी ऑन हो जाएगी, हमारा कंटिन्यू टेस्टर की तरह वर्क करेगा। तो देखिए मैंने समझा दिया, आप यहाँ देख लीजिए, मैं कर कर दिखा देता हूँ। ये नीचे वाला और ये ऊपर वाला, इसमें दो लगा रखे हैं, एक ये पूरा ऊपर का नेगेटिव होता है, बीच वाला पॉजिटिव मान लीजिए, ठीक है ना। कंटिन्यू टेस्टर जब मैं दिखाऊंगा देखिए ये लाइट जल जाएगी, ठीक है ना। आप इसे कम भी कर सकते हो लाइट को, अगर बैटरी चेक करना चाहते हो तो यहाँ से कम कर लीजिए, ठीक है। अब मैं बढ़ाऊंगा धीरे धीरे, देखिए लाइट कितनी कम हो गई है, जिससे कि आप बैटरी चेक कर सकते हो और आप इसका इस्तेमाल ऐसे कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये हो गया। तो अब वोल्टेज चेक कर लेते हैं। वोल्टेज पता है यहाँ से चेक होंगी, बीच वाले से कंटिन्यू टेस्टर। ये देखिए हमारी मोटर चल रही है, आप देख सकते हो। मैं इसके वोल्ट कम कर कर दिखाऊंगा, ये देखिए धीरे धीरे कम कर रहा हूँ, ये देखिए कितने धीरे हो गए हैं, बहुत धीरे चल रही है हमारी मोटर। और धीरे कर देता हूँ यार, देखिए कितनी धीरे चल रही है, इसकी स्पीड आप देख सकते हो कितनी धीरे चल रही है। और फुल कर देता हूँ, ये देखिए तो ये ऐसे भी वर्क करेगी, ठीक है ना। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो यार लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है ना। बहुत सारे फीचर डाल रहा हूँ मैं इसमें, ठीक है ना। कुछ समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। यहाँ की हमने बताया था ना, ये यूएसबी पोर्ट लगाए थे, तो ग्रीन वाला प्लस है और येलो वाला नेगेटिव है। ये आपको चेक करने पड़ेंगे। आप एक कट यूएसबी ले लीजिए कटा हुआ, ठीक है, उसे अपने चार्जर में लगाइए और एक ओरिजिनल डाटा डाटा के लेकर अपने फ़ोन में लगाइए और यहाँ लगाकर अपने फ़ोन से जो कटी हुई पिन होगी, पहले आप प्लस यहाँ लगाइए और माइनस यहाँ लगा के देखिए, अगर फ़ोन उड़ जाता है तो आपको पता चल जाएगा प्लस माइनस कौन सा है, ठीक है ना। फिर उसे उल्टा कर कर ऐसे लगाइए तो आपको पता चल जाएगा प्लस माइनस कौन सा है, ठीक है। इसमें मैंने ब्लैक प्लस प्लस लिया है और रेड माइनस लिया है, क्योंकि यार ये जो हमारा चार्जर में जैक लग रहा था उसके connection उल्टे हो रहे थे, तो मैंने यहीं से चेंज कर दिए, ठीक है ना। ये दो इसके होंगे और ये रेड वाले ये Power bank है, रेड वाला पॉजिटिव है इसमें और ऑरेंज वाला नेगेटिव है। इसके आपको connection सीधे कर लेने हैं, ठीक है ना। ये पहला ये न्यूट्रल का न्यूट्रल में लगा दीजिए, फेस का फेस में, या आप कोई सा ही वायर कोई से में लगा सकते हैं, इसका इसमें लगा दीजिए और इसका इसमें लगा दीजिए, इसका तो कोई connection है ही नहीं, ठीक है ना। आप स्विच लगाना चाहे इसमें लगा सकते हो ना, डायरेक्ट रख सकते हो board.
ये Inverter connection देख लेते हैं। फ्रेंड, ये वही वाला Inverter है जो मैंने पिछली वीडियो में बनाकर दिखाया। अगर आपको ये देखनी है वीडियो तो लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है ना। तो इसके connection सिंपल से ही है, कुछ नहीं है। यहाँ पर आपको एक ट्रांसफार्मर ले लेना है लोकल चार्जर का। यहाँ पर ये दो कर, वायर जा रहे हैं, ये AC करंट के हैं। और एक ट्रांजिस्टर लेना है बी डी एक सौ उनतालीस का। ये बीच वाली लेग को आपको इस इधर लगा लेना है जहाँ AC करंट के वायर होंगे, ठीक है ना। अब ये साइड वाली वायर हम यहाँ पर ये है ना, यहाँ पर हम एक तैंतीस ओम का रेजिस्टेंस ऐड कर देंगे इस वाली पिन पर और इस वाली पिन पर। और ये थर्ड पिन है ट्रांजिस्टर की, इसे यहाँ पर लगा लेना, ठीक है ना। और ये इसका नेगेटिव हो जाएगा और रेजिस्टेंस वाला नीचे जो वायर जा रहा है ना यहाँ बीच का, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है ना। AC करंट आपको इस वाले में लगा लेना है सॉकेट में, ठीक है। Power bank का भी मैं दिखा देता हूँ। Power bank का एक अठहत्तर जीरो पाँच की आईसी ले लेनी है, इसमें भी आपको एक वो लगा लेना है, ठीक है। अठहत्तर जीरो पाँच ले लेनी है, ये तीन लेग होती है इसमें। यहाँ से अगर आप बारह वोल्ट भी दोगे तो यहाँ से थर्ड लेग पर हमें पाँच वोल्ट मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एक रेड वाला ये पॉजिटिव लगा लेना है, ठीक है। बीच वाले में आपको नेगेटिव लगानी है दो। ये ऐसे समझ लीजिए आपको कि ये जो हम यहाँ से इनपुट देंगे नेगेटिव में दो वायर ऐड कर लेने हैं, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पर नेगेटिव नहीं दोगे तो ऐसी काम नहीं करेगी, तो, तो नेगेटिव वाले दो वायर ले लेना है, ठीक है ना। एक आउटपुट का नेगेटिव और एक इनपुट का, ये दोनों को बीच वाले में कनेक्ट कर लेना और पाँच वोल्ट के लिए लाल वाला यहाँ पर कनेक्ट करना और एक यहाँ पर, ठीक है ना। यहाँ से मैं और ये डायरेक्ट बैटरी में लगा लेना, ठीक है ना। अब इंडिकेटर में आप एक सौ के का रेजिस्टेंस ले लेना, ये सौ के का मैं रेजिस्टेंस यूज़ कर रहा हूँ, अब इंडिकेटर की बात कर लेते हैं।
ठीक है ना।
यहाँ पर एक एलईडी लेकर सौ के का रेजिस्टेंस ऐड कर लेना। इंडिकेटर मैं यहाँ पर बना रहा हूँ क्योंकि यार और इसमें कहीं जगह नहीं बची, ठीक है ना। ऊपर वैसे सही रहेगा। और ये फायर ग्लास स्लीव आप ऐसे लगा लेना। सौ के का रेजिस्टेंस आप कोई सी भी लेग पर लगा सकते हो, इसमें प्लस माइनस नहीं होता क्योंकि जब हम AC करंट देते हैं ना तो अब इसको यहाँ पर डायरेक्ट सोल्ड कर लेना दोनों पिन पर, ठीक है ना। इंडिकेटर का ये हो गया है।
ये आपको ऐसी लगा लेनी है।
देख सकते हैं आप, हमारा extension board बन चुका है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से आप अपनी बैटरीज को चार्ज सकते हो। सबसे पहले यार आप एक एक करके चार्ज करना, ठीक है ना। एक यहाँ लगा लेना, दोनों एक साथ मत लगाना वरना बैटरीज ख़राब हो सकती है या शॉर्ट circuit भी हो सकता है, ठीक है ना। आपको एक एक कर कर चार्ज करनी है। ये यहाँ पर आप जब बिजली दोगे तो ये ऑन ऑफ कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ अभी ऑफ कर लेते हैं, यहाँ से आप पावर कम कर सकते हो। ये Inverter का है, ठीक है, और ये AC DC tester या पावर Supply लेने के लिए है। ये है AC DC, ठीक है ना। कई सारे फीचर्स मैंने डाले हैं इसमें, सात फीचर है लेकिन छत्तीस काम आपका करेगा। तो वीडियो ज़रूर लाइक कर देना, ठीक है ना। तो मैं दिखा देता हूँ इसकी टेस्टिंग। आइए फ्रेंड इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले क्लिप बता देता हूँ कैसे कैसे लगाना है। तो आप येलो वाला क्लिप में ये देखिए, इसमें दो वायर लग सकते हैं, ठीक है ना। ये नेगेटिव होता है जो निकला होता है और ये जो बीच का है पॉजिटिव। तो मैंने दोनों क्लिप अभी फ़िलहाल बीच में लगाई है, ठीक है ना। वाइट वाले में हमें दो वायर लगाने हैं क्योंकि हमें, मैं बताऊँगा क्यों। फिलहाल आप ऐसे समझ लीजिए दोनों को बीच बीच में लगाया है, ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आपको इसे बिना लाइट के चला कर दिखाऊंगा, जिससे कि आप यकीन कर लो कि हाँ ये वर्क कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो अब मैं आपको इससे टेस्टिंग कर कर दिखाऊंगा AC DC उसकी। सबसे पहले आपको मैं ये कंटिन्यू टेस्टर टेस्ट कर कर दिखा रहा हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहले कुछ नहीं करना है फ्रेंड, सबसे पहले नीचे वाला स्विच ऑन करना है, ठीक है। अब ये स्विच ऑन कर लिया है। अब ये जो वायरिंग है इसकी है, ये थोड़ी एक लंबी है और एक शॉर्ट है, ठीक है ना। ये वाइट वाले की शॉर्ट है, लंबी है। अब ये देखिए एलईडी ग्लो करेगी। पहले हमें वोल्टेज यहाँ से बढ़ाना पड़ेंगे, ठीक है ना। हम वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, ये देखिए एलईडी ब्लिंक कर रही है। अभी मैं दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए ब्लिंक कर रही है। और ये एक मिनट रुक जाइए, ये देखिए अब मैं इसे वोल्टेज कम कर देता हूँ। ये देखिए वोल्टेज पर हम अपने कंटिन्यू टेस्टर को टेस्ट कर सकते हैं। अगर कोई बैटरी चेक कर रहे हैं ना तो उसके वोल्ट गिरा दीजिए, जिससे कि हमारी एलईडी फ्यूज़ ना हो, ठीक है ना। क्योंकि जब वोल्ट मिलते हैं तो वो सीरीज़ में कन्वर्ट हो जाते हैं, इसलिए एलईडी फ्यूज़ हो जाती है। इसलिए हम इसे कम ज़्यादा करके भी बारह वोल्ट की बैटरी का भी करंट चेक कर सकते हो, ठीक है ना। अब इसे फुल पर कितना भी, कोई भी हाई पावर की चीज़ होती है तो उसमें यार ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, तो आप इसे फुल पर कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल मैं इसे फुल पर कर कर दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसे कोई चीज़ चेक कर लेते हैं। तो देखिए मैं इससे अपनी मोटर चेक कर कर दिखा रहा हूँ। ये देखिए एक तार मैं यहाँ लगा रहा हूँ और एक यहाँ, तो ये बिल्कुल ओके हैं। ये देखिए अच्छे से दिखा देता हूँ आपको, बिल्कुल ओके है, ठीक है ना। हमारी मोटर ओके है। तो ये एक एलईडी ले रहा हूँ, ठीक है ना। ये नेगेटिव इधर, ये नेगेटिव वाला नीचे है येलो, ठीक है, पॉजिटिव ऊपर का है। ये देखिए ये ब्लिंक कर रही है अच्छे से। फ्रेंड ये वाइट एलईडी इसलिए ब्लिंक नहीं कर पा रही है क्योंकि हम जितना भी पावर है एलईडी में चला गया, ठीक है ना, इसलिए ब्लिंक नहीं करा। देखिए आप इसे चेंज वेंज कर कर देख लीजिए, तब ये चलती है, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव भी देखना पड़ता है। तो कंटिन्यू टेस्टर बिल्कुल अच्छे वर्क कर रहा है। और टेस्टिंग दिखा देता हूँ वरना ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम अब जब आपको ये पावर Supply मैं आपको बाद में चेक करके दिखाऊंगा। अब एक AC और DC tester टेस्ट कर लेते हैं। फिर मोड़ कर येलो वाला क्लिप येलो में और ये वाइट वाला वाइट में।
ठीक है ना। क्योंकि अब आप सोचो यार AC चेक करेंगे तो यहाँ पर तो हमें करंट लग सकता है, तो फ्रेंड मैंने बीच वाला ही लगाया है, ये वाला निकाल दिया है, ठीक है ना, जिससे कि आप यहाँ टच भी करोगे तो करंट नहीं लगेगा। वैसे आप टच कर कर मत देखना फिर भी, क्योंकि यार सेफ्टी तो अपनी ज़रूरी होती है, इसलिए आप बिल्कुल ना खेलें, ठीक है ना, AC से। तो यार मैं सबसे पहले आपको ये DC की तरफ का रखा है, इधर DC और इधर AC, तो इसको बैटरी चेक कर लेते हैं सबसे। ये बैटरी है, ये ब्लू वाला प्लस का है, आप देख सकते हैं, और ये ब्लैक वाला नेगेटिव है। ये बारह वोल्ट की बैटरी है, मैंने सीरीज़ में कन्वर्ट कर रखी है। तो ये ऊपर वाला प्लस का है, नीचे वाला माइनस का है, ठीक है ना, DC में। तो ये देखिए, तो ये हम जब रॉन्ग connection कर रहे हैं ना तो ये रेड एलईडी जल जाती है। तो आप देख सकते हो, ये सॉरी इसमें येलो प्लस का है और वाइट माइनस का है, अब भूल गया था यार। तो ब्लू एलईडी ब्लिंक कर रही है, तो हमारा ये अब जस्ट सही वर्क कर रहा है, ठीक है ना। तो अब हमने बिल्कुल सही लगाए हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये AC की तरफ कर देता हूँ, इधर AC की, और AC चेक कर कर दिखाऊंगा, ठीक है। ये यहाँ पर एक Inverter बनाया था, ऊपर वाला स्विच ऑन कर लेते हैं, इससे power bank और Inverter यूज ऑन हो जाता है छोटा वाला। तो यार एलईडी तो है नहीं कोई, तो फटाफट इससे ही चेक कर लेते हैं, वरना वीडियो भी लंबी हो जाएगी। आपको दिखाऊंगा, ये देखिए, तो ये देखिए दोनों एलईडी हल्की हल्की ब्लिंक कर रही है, लाइट में आपको नज़र नहीं आ रही होगी। ये देखिए एक भी लगाओगे तो ब्लिंक कर जाएगी, ठीक है ना। तो AC DC भी अच्छे से चल रहे हैं, आप अच्छे से देख लीजिए। अगर मैं स्विच इधर कर दूंगा तो ये ब्लास्ट हो जाएगा हमारा circuit, ठीक है ना। अभी मैं बिजली से नहीं, ये डायरेक्ट Inverter चेक करके देखना, जिससे कि आपको पता चल जाए कि Inverter भी अच्छे से वर्क करता है, ठीक है ना।
अब मैं आपको पावर Supply चेक कर कर दिखा देता हूँ, ठीक है यार। वीडियो थोड़ी लंबी है तो प्लीज़ पूरी देखना, वरना आपके समझ में नहीं आएगी। अब वाइट वाले में आप मैंने बताया था ना कि पावर Supply लेने के लिए मैंने नेगेटिव में लगा दिया था और बीच वाले में Continist tester, ठीक है ना। इसको घुमा लेते हैं और दिखा, तो मैं अब जा वायर चेंज कर लूँगा, ठीक है, इसे खोल कर आपको दिखाऊंगा। ये पेज खोल लेता हूँ, तो खोलने के बाद ये देखिए ये निकल रहा है ना यहाँ, यहाँ पर मैं इसे सोल्डिंग कर लूँगा। इसमें को बीच में से निकाल कर आपको इसको ऐसे यहाँ पर सोल्डिंग कर लेंगे। फटाफट कर लेता हूँ मैं। ये देखिए मैंने सोल्ड कर लिया है। अब इसको लगा लेते हैं। अब मैं इससे आपको कोई भी चीज़ मोटर वोटर धीरे कम ज़्यादा कर कर दिखाऊंगा, ठीक है ना। तो ये वाला स्विच बंद कर लिया है मैंने, Inverter का ऑन हो रहा था, अब जो नीचे का ऑन कर लेते हैं। पावर Supply ज़ीरो कर कर दिखा देता हूँ आपको, ठीक है ना, जिससे कि आपको लगे कि मैं कुछ वो ना कर रहा हूँ। और अच्छे से चेक कर कर दिखाऊंगा मैं आपको। ये देखिए ये वाला वायर ये जा रहा है, ठीक है ना। तो अभी ये मैंने ऑन तो कर लिया, वोल्टेज बढ़ाने पड़ेंगे। ये देखिए, तो देखिए कितना धीरे घूम रहा है। तो अब देखिए कितनी फास्टली घूम रहा है। इसे धीरे धीरे वोल्ट मैं कम कर रहा हूँ। ये देखिए बहुत ज़्यादा, और कम कर कर दिखा देता हूँ वोल्ट।
अब आप नज़दीक से देख सकते हो, ठीक है ना। ये देखिए और कम कर कर दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है ना। ये अब जरा रुक गया, बिल्कुल हल्के हल्के वोल्ट इस पर बढ़ते हैं यार। ये देखिए तो ये बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है। ये देखिए आवाज़ भी सुन सकते हो आप, ठीक है ना। ये टेस्टिंग हो गई है। तो बस आप अलग-अलग क्लिप का यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। दो वायर ले लेना, अगर इसमें यूज़ करना है तो यार आपको वायर चेंज करने ही पड़ेंगे, क्योंकि ऐसे ही वरना हमारा कंटिन्यू टेस्टर वर्क नहीं करता, ठीक है। ये ऐसे ही वर्क करेगा। अब एक डाटा केबल ले रहा हूँ और आपको फ़ोन या मोबाइल जो भी चार्ज करना चाहे कर सकते हो, ठीक है ना। ये Inverter का ऑन कर रहा हूँ, ये देखिए ये ग्लू गन बनाई थी मैंने, अच्छे से ये चार्ज हो रही है, मॉड्यूल लगाया था, ठीक है। रेड एलईडी ब्लिंक कर रही है। अगर इसकी वीडियो देखनी है, ये रिचार्जेबल ग्लू गन है, बहुत अच्छे से गर्म होते हैं फ्रेंड, ठीक है ना। इसमें मैंने थोड़ी सी वो फिनिशिंग वीडियो में कुछ बताया था, जो स्विच लगाया था ना, आप उसकी जगह ये बैंड स्विच लगा लेना, ठीक है ना, ये अच्छे से वर्क करेगा। तो ये देखिए अच्छे से चार्ज हो रही है। आप कहोगे कि यार अट्ठारह जीरो पाँच की जो रेगुलेटर है उससे चार्ज नहीं होगा फ़ोन, तो ऐसा नहीं है यार, मैंने चार्ज कराया है, आपको मैं कोई फेक वीडियो नहीं बताता। पर हाँ, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा अपना फ़ोन को बीस से तीस या चालीस तक ही कर सकते हो चार्ज, ठीक है ना। तो हम अब AC Supply चेक कर लेते हैं, ठीक है ना। ये मैं यहाँ पर देखिए ये स्विच लग रहा है, यहाँ पर ऑन करूँगा, ये देखिए इंडिकेटर भी ऑन हो गया है और ये यहाँ पर वाइट वाइट एलईडी है, ये देख सकते हो आप। कैमरे में अच्छे से नज़र नहीं आएगी क्योंकि ये बहुत लाइट जलाने के बाद मैं यूज़ करता हूँ, अपनी वीडियो बनाता हूँ तभी क्लियर आती है यार। देखिए फिर भी आप थोड़ा थोड़ा देख सकते हैं, बहुत अच्छे से ब्लिंक होती है। तो मैं आपको बंद कर कर दिखा देता हूँ, ये देखिए, ठीक है ना। तो अब ये यहाँ पर हम Power bank चेक कर लेते हैं अपना। ये यहाँ पर फ़ोन लगा सकते हो आप ऊपर नीचे, मैंने दिखाया था ना। तो ये देखिए मैं यहाँ पर ग्लू गन लगा रहा हूँ अपनी, ये देखिए तो ये चार्ज हो रही है। ऊपर वाले में भी लगा कर दिखा देता हूँ यार। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है ये। ये देखिए यहाँ पर आप अपने कोई भी दो आइटम लगा सकते हो, ठीक है ना। तो वीडियो अच्छी लगे तो यार लाइक करना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना।